हेलो फ्रेंड्स, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड में मैं आपको sikhane vala हूँ Image Tag, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा हम लोग यूज़ करते हैं वेबसाइट development के अंदर, क्योंकि आप कोई भी वेबसाइट देख लो उसके अंदर इमेजेस होते ही होते हैं, ठीक है। जैसे आप ऑनलाइन शॉपिंग की वेबसाइट देख लो तो उसके अंदर प्रोडक्ट की इमेजेस होती है, ठीक है। और कोई दूसरी वेबसाइट देख लो, एटलीस्ट उसके अंदर वेबसाइट का लोगो होता है, ठीक है। तो लोगो मोस्टली सब इमेजेस ही होते हैं, तो वो Image Tag हम लोग सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो टैग अभी हम लोग इस एपिसोड में देखने वाले, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो Image Tag के अंदर हम लोग जो एट्रीब्यूट अभी सीखने वाले हैं वो है एस आर सी, उसके बाद है A L T alter. S R C के अंदर हम लोग देते हैं उसका पाथ, ठीक है। इमेज जहाँ पे भी हम लोग रखेंगे उसका हम लोग इसके अंदर पाथ पास करते हैं। अगर आपके पास इमेज का ऑनलाइन यू आर एल है तो भी हम लोग यहाँ पे उसको पास कर सकते हैं। फिर इमेज की हाइट सेट करना, फिर उसकी विड्थ सेट करना, तो उसके लिए ये दो एट्रीब्यूट्स है, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलो स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल। और फ्रेंड्स स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं Instagram पे भी इंटरेस्टिंग चीज़ें पोस्ट करता रहता हूँ, तो वो Instagram पे भी ज़रूर फॉलो करो। और अगर आपने पिछले एपिसोड नहीं देखे हैं तो ज़रूर ज़रूर देखो, ठीक है। वी एस Code और लाइव सर्वर, क्योंकि हम लोग अभी वी एस Code के अंदर ही कोड करने वाले हैं, तो इसलिए आपको ये एपिसोड देखना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम लोग वी एस Code ओपन कर लेते हैं। अभी मुझे क्या करना है, तो हम लोग नया टैग सीख रहे हैं, ठीक है। तो मैं एक नई फाइल बनाता हूँ, तो न्यू फाइल बटन पे क्लिक करो, इसमें लिखो I M G dot H T M L, ठीक है। तो आपको जो भी पेज का नाम रखना होगा आप रख सकते हो। तो अभी हम लोग Image Tag सीख रहे हैं, तो इसलिए मैंने I M G dot H T M L लिखा हुआ है, ठीक है। तो फाइल ओपन हो गई, इसको मैं एक्स्ट्रा फाइल को क्लोज कर देता हूँ। और अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं कोडिंग। HTML आता है सबसे पहले, फिर टाइटल, Image Tag, फिर बॉडी के अंदर हम लोग लिख देते हैं एच वन के अंदर पहले Image Tag, और फिर अभी मुझे क्या करना है, तो इमेज चाहिए, तो उसके लिए Image Tag यूज़ करना है। तो Image Tag जो है उसके स्पेलिंग है I am जी, ठीक है, याद रखना। फिर उसका जो सबसे मेन एट्रीब्यूट है एस आर सी। तो फ्रेंड्स आप जैसे ही एस लिखोगे, आर लिखोगे तो यहाँ पे सजेशन आना चालू हो जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से भी आप एट्रीब्यूट चूज़ कर सकते हो, ठीक है। अभी सोर्स के अंदर मुझे पास करना है इमेज। अभी फ़िलहाल इमेज तो नहीं है, इसलिए मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, सेव करते हैं। तो फ्रेंड्स अभी जो Image Tag है वो उसके अंदर हम लोग सोर्स के अंदर पाथ पास करते हैं, ठीक है। अगर मैं इसको इसे इमेज क्लोज करूँगा तो उसका कुछ मीनिंग नहीं है, ठीक है। तो वो सेल्फ क्लोजिंग है, उसको हम लोग डायरेक्ट इस तरीके से क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हो, लेकिन ऐसे नहीं छोड़ना है, क्योंकि हम लोग जो भी टैग ओपन करते हैं उसको क्लोज करते ही करते हैं, ठीक है। तो इसको इस तरीके से हम लोग क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अभी हम लोग इमेज को इस तरीके से क्लोज करेंगे तो फ्रेंड्स विजुअल स्टूडियो भी क्लोज नहीं करने दे रहा है मुझे। सेव करो और इसके अंदर कुछ कंटेंट लिखोगे तो वो काम ही नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि हम लोग Image Tag को इस तरीके से डेटा हम लोग प्रोवाइड ही नहीं करते। तो उसको हम लोग डेटा कैसे प्रोवाइड करते हैं, तो वो सोर्स के अंदर हम लोग उसके पाथ पास करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी मुझे चाहिए इमेज। मैं अभी फ़िलहाल इसको रन कर देते हैं तो आपको आइडिया आएगा कि हम लोग सोर्स पास नहीं करते हैं तो क्या दिखता है। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है, ठीक है, ये खाली दिख रहा है। तो हम लोग को अभी क्या चाहिए, तो एक इमेज चाहिए। तो मैंने इमेजेस download करके रखी है इमेज फोल्डर के अंदर। इसमें से मैं पहले एक लोगो मैंने बनाया है, ठीक है, तो वो मैं कॉपी कर लेता हूँ। और अभी मैं जाता हूँ मेरे डॉक्यूमेंट के अंदर, cource के अंदर, और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा वो सेम इमेज यहाँ पे भी आ जाएगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो वो सेम इमेज यहाँ पे भी आ गई। तो फ्रेंड्स आपको सिंपल अभी क्या करना है, सोर्स के अंदर जाना है और आपको प्रेस करना है कंट्रोल स्पेस। तो फ्रेंड्स आप जैसे ही कंट्रोल स्पेस प्रेस करोगे तो सजेशन आना चालू हो जाएगा, ठीक है। तो सोर्स के अंदर हम लोग HTML page तो पास नहीं करते हैं, इसको क्या चाहिए, इमेज है तो इमेज चाहिए। तो इमेज है हमारे पास online shop dot logo dot J P G, ठीक है। इसको सिलेक्ट करो, फिर इसको सेव करते हैं। ब्राउज़र तो रिफ्रेश हो ही गया होगा, ब्राउज़र में चलते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखो इमेज आ गई हमारी, ठीक है। तो सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना है। तो आपको जो भी इमेजेस आपके प्रोजेक्ट के अंदर दिखाना है उसको पहले आपको आपके प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर रख देना है, ठीक है। फिर सिंपली उसका आपको यहाँ पे नाम पास कर देना है, ठीक है। अभी मुझे क्या चाहिए, तो ये जो इमेज है ये इसका जो साइज है वो बहुत बड़ा है, ठीक है। तो उसको अभी हम लोग को छोटा करना है, तो उसके लिए है एट्रीब्यूट हाइट, ठीक है। तो हाइट में फ़िलहाल लिख देता हूँ फिफ्टी परसेंट, सेव करते हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा हुआ, क्यों? क्योंकि इसने जो साइज है हम लोगों ने कैसा दिया है, परसेंटेज में दिया है, ठीक है। तो हम लोगों ने टेबल टैग के अंदर सीखा था, अगर हम लोग हंड्रेड परसेंट देते हैं तो वो यहाँ से स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक पूरा लेता है, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने फिफ्टी परसेंट ही दिया है तो इसलिए वो आधा ले रहा है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं ट्वेंटी परसेंट। तो फ्रेंड्स छोटा हो गया, और आपको छोटा करना है तो टेन परसेंट सेव कर दो तो और छोटा हो गया, ठीक है। अगर आप परसेंटेज पास नहीं करोगे तो वो कैसे काम करेगा, एज अ पिक्सल काम करेगा, ठीक है। तो अभी मैं पिक्सल फोर्टी चार सौ पिक्सल मैंने पास किए हैं। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से दिख रहा है, और नीचे आप स्क्रॉल भी देख सकते हो क्योंकि इमेज की साइज़ बहुत बड़ी हो गई, ठीक है, चार सौ पिक्सल हो गया है। तो अगर आपको इमेज अच्छे से दिखाना है तो जनरली परसेंटेज यूज़ करो, क्योंकि वो ब्राउज़र के साइज़ के हिसाब से वो छोटा बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हाइट। उसी तरीके से अभी आपको उसकी विड्थ सेट करनी है तो आप यूज़ करो विड्थ एट्रीब्यूट, ठीक है। तो थोड़ा अंदर चला गया, ठीक है। तो आप जैसे जैसे विड्थ बढ़ाओगे या फिर कम करोगे तो आप इफेक्ट देख सकते हो, ठीक है। तो विड्थ की वजह से वो बिगड़ गया है, ठीक है। तो इसीलिए अगर आपको जैसे आपको इमेज डिज़ाइन करना है, जैसे आपको हाइट विड्थ चाहिए, उस तरीके से आप एट्रीब्यूट यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो फ़िलहाल मैं विड्थ निकाल देता हूँ, तो जो डिफ़ॉल्ट विड्थ होगा वो ले लेगा और हाइट जो हम लोगों ने पास किया है वो उस हिसाब से ले लेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट एट्रीब्यूट है अल्टर। तो अल्टर क्या काम करता है, तो इसके अंदर मैं लिख देता हूँ ब्रांड इमेज, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमारा जो वेब पेज है जो फर्स्ट टाइम जब लोड होता है तो कई कबार ऐसा होता है कि जो इमेज है वो लोड नहीं होती, ठीक है। तो अगर इमेज लोड नहीं होगा तो उसको अगर ये इमेज नहीं मिलेगा, ठीक है, तो उस केस में ब्राउज़र हमको क्या दिखाएगा, तो ये वाला टेक्स्ट दिखाएगा, ठीक है।
तो उस केस में हम लोग को क्या यूज़ करना है, अल्ट एट्रीब्यूट। तो हम लोग को, तो यूज़र को पता चलेगा कि इमेज डिस्प्ले नहीं हो रही, लेकिन वो इमेज किस चीज़ की है, तो वो ब्रांड का इमेज है या फिर लोगो है, जो भी हम लोगों ने यहाँ पे लिखा होगा वो ब्राउज़र दिखाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैंने जैसे बोला कि अल्ट के अंदर जो भी टेक्स्ट होगा वो कब दिखेगा, जब इमेज लोड नहीं होगी या फिर ब्राउज़र को इमेज का पाथ नहीं मिलेगा या फिर इमेज नहीं मिलेगी तब। तो अभी हम लोग फ़िलहाल क्या करते हैं, ये जो इमेज का पाथ है इसको हम लोग निकाल देते हैं और सेव करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज नहीं दिख रही है, तो टेक्स्ट भी नहीं दिख रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने अभी ब्राउज़र जूम किया हुआ है। इसको मैं जूम थोड़ा कम कर देता हूँ, कंट्रोल माइनस, ठीक है। तो फ्रेंड्स शायद आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे इमेज नहीं दिख रही, लेकिन उसके जगह इमेज ब्रांड जो हम लोगों ने लिखा है टेक्स्ट वो दिख रहा है। मैं इसमें थोड़ा चेंज करता हूँ, सेव करते हैं। तो फ्रेंड्स देखो यहाँ पे चेंज आ गया। तो अगर इमेज लोड नहीं होगी और उसके अलावा फिर आपको टेक्स्ट दिखाना है तो उस केस में हम लोग यूज़ करेंगे अल्ट एट्रीब्यूट, ठीक है। और फ्रेंड्स ये अल्ट एट्रीब्यूट खाली इसी के लिए नहीं यूज़ होता है, ये गूगल एसईओ के लिए भी यूज़ होता है, ठीक है। तो, तो फ्रेंड्स गूगल के अंदर हम लोग जो इमेजेस सर्च करते हैं तो वो कैसे सर्च होके आती है, तो इमेज के अंदर जो अल्ट एट्रीब्यूट के अंदर जो लिखा होता है उस हिसाब से गूगल इमेजेस को ट्रैक करता है, ठीक है। तो उस केस में भी अल्ट एट्रीब्यूट आपका बहुत बहुत आपको काम आने वाला है, ठीक है। तो मैं फिर से इसमें ऑनलाइन शॉपिंग का जो है वो डाल देता हूँ। तो फ्रेंड्स अभी यहाँ आपका जो इमेज का जो एक्सटेंशन है, ठीक है, dot J P G, dot J P G, ठीक है। तो जो एक्सटेंशन होगा वही एक्सटेंशन आपको यहाँ पे भी लिखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी फ़िलहाल है हमारे पास जे पी जी इमेज, और उसी तरीके से और मैंने दूसरे फॉर्मेट की इमेजेस भी download करके रखी है। एक है ये है जी I F image, ठीक है। इसको मैं cource के अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, तो स्माइल डॉट जी एफ आ गया। इसको मैं अभी हम लोग जी I F image load करते हैं सोर्स के अंदर, फिर क्या प्रेस करो, कंट्रोल स्पेस, लिस्ट आना चालू हो जाएगा। फिर उसमें सिलेक्ट करो जी I F और इसको क्लोज कर देते हैं, सेव करो और इसको रिफ्रेश कर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो तो ये जो इमेज है ये है जी I F image, ठीक है, मतलब एनिमेशन इमेज आप इसको बोल सकते हो। तो वो इमेज के अंदर क्या होता है, तो छोटा सा एनिमेशन होता है, तो छोटे छोटे एनिमेशंस होते हैं। तो उस तरीके से आपको एनिमेशंस दिखाने हैं तो आप जी I F image use कर सकते हो, ठीक है। और फ्रेंड्स इसके अंदर और एक इमेज का टाइप आता है जो है PNG image, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने यूज़ किया था जेपीजी और अभी हम लोग यूज़ करने वाले हैं पीएनजी फॉर्मेट, ठीक है। तो मैं अभी इसको यहाँ से आप लिस्ट में चेंज कर सकते हो, इसका व्यू चेंज कर सकते हो, जिसके अंदर आप देख सकते हो ये जो इमेज है उसका नाम तो सेम है लेकिन एक्सटेंशन अलग है, ठीक है। ठीक है, आप देख सकते हो इसका एक्सटेंशन है जेपीजी और एक्स्ट्रा इसका एक्सटेंशन है पीएनजी, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये दोनों इमेज में क्या फ़र्क है, तो वो फॉर्मेट का फ़र्क है। तो ये इमेज को मैं अभी ओपन करता हूँ, सॉरी अभी हमारे पास है पहले जेपीजी इमेज जो अभी हमारे प्रोजेक्ट के अंदर भी है, ठीक है। तो ये जेपीजी इमेज मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ यहाँ पे ब्राउज़र के अंदर, ठीक है। तो ये इमेज है जेपीजी इमेज जिसके अंदर आपको बैकग्राउंड वाइट दिख रहा है, लेकिन फ्रेंड्स अभी मैं ओपन करता हूँ इसको, पीएनजी को मैंने सिलेक्ट किया और ड्रैग कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो नई टैब में ओपन हो जाएगा मेरा इमेज पीएनजी। तो फ्रेंड्स आप दोनों इमेज का डिफरेंस देख सकते हो। तो जेपीजी इमेज के अंदर बैकग्राउंड होता है और पीएनजी इमेज के अंदर बैकग्राउंड नहीं होता, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप ऑनलाइन शॉपिंग के अंदर जितने भी आप प्रोडक्ट देखते हो वो मोस्टली सब पीएनजी फॉर्मेट में होते हैं। क्यों? क्योंकि जो वेब पेज का जो पिछला बैकग्राउंड होता है, बैकग्राउंड कलर होता है, वो ऑटोमेटिकली ले लेता है, ठीक है। तो हम लोग वेबसाइट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा पीएनजी इमेजेस ही यूज़ करते हैं। तो फ़िलहाल इसका कुछ फ़र्क तो पड़ने नहीं वाला है क्योंकि हमारा जो बैकग्राउंड है वो ऑलरेडी वाइट ही है, ठीक है। मैं अभी Image Tag फिर से ओपन करता हूँ, सोर्स के अंदर अभी मैं पास करता हूँ पीएनजी इमेज, सेव करते हैं और ब्राउज़र के अंदर हम लोग पेज ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो पहली वाली इमेज है ये है हमारी जेपीजी इमेज और ये है पीएनजी इमेज, ठीक है। अभी कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि हमारा जो वेब पेज का जो बैकग्राउंड है वो फ़िलहाल वाइट ही है, ठीक है। तो अगर डिफरेंस देखना होगा तो मैं अभी फ़िलहाल आपको डिफरेंस दिखाने के लिए मैं यहाँ पे फटाक से उसका बैकग्राउंड चेंज करता हूँ। तो फ्रेंड्स इसको बोलते हैं हम लोग सीएसएस। इसको अभी हम आप फोकस मत करो, ये हम लोग नेक्स्ट के ट्यूटोरियल में जब सीएसएस का ट्यूटोरियल मैं चालू करूँगा HTML ख़त्म करने के बाद, उसके अंदर हम लोग इसको डीपली देखेंगे, ठीक है। लेकिन आपकी आपको चेंजेस दिखाने के लिए मैं अभी इसका यूज़ कर रहा हूँ स्टाइल, उसके अंदर बैकग्राउंड कॉलन और कॉलन करके वैल्यू आपको देना है, ठीक है। तो स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज़ करके हम लोग उसके अंदर सीएसएस पास कर सकते हैं। इसको अभी हम लोग सेव करते हैं और बैकग्राउंड कलर मैंने दिया है रेड, तो वो रेड आ जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी आपको डिफरेंस पता चलेगा। तो ये जो है जेपीजी इमेज, इसका बैकग्राउंड था फिक्स वाइट, इसलिए वो वाइट यहाँ पे आ रहा है। और ये पीएनजी इमेज का जो बैकग्राउंड है, जो वेब पेज का बैकग्राउंड है, वो बैकग्राउंड उसने ले लिया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये मेन डिफरेंस है, इसलिए मैंने आपको वेब पेज का जो बैकग्राउंड है वो चेंज किया, तो आपको डिफरेंस पता चले, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी आपको इस ट्यूटोरियल में हम लोगों ने जो Image Tag सीखे तो वो टैग आपको यूज़ करना है, ठीक है। और आपका वेब पेज डिज़ाइन करो। तो आ, लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने ऑनलाइन शॉपिंग की वेबसाइट डिज़ाइन की थी, ठीक है। तो उसके अंदर अभी आप क्या डालो, इमेजेस डालो, तो आपकी वेबसाइट और अच्छी दिखेगी, ठीक है। और इमेजेस आप गूगल से download कर सकते हो, ठीक है। और फ्रेंड्स जी I F image के लिए आप सिंपल ऐसे गूगल पे भी लिख सकते हो कि smile G I F image, तो सजेशन में फिर आप जाओ इमेजेस में, और अभी जैसे इमेज है इस पर क्लिक करो और यहाँ पे मूव होगा, ठीक है। ये देखो इमेज थोड़ी थोड़ी मूव हो रही, ठीक है। तो वो इमेजेस होती है जी I F image. और राइट क्लिक करके आप इसको सेव करोगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे टाइप में जी I F दिखाएगा, ठीक है। तो जिसका टाइप जी I F होगा और यहाँ पे आपको एनिमेशन दिख रहा होगा, तो वो इमेजेस आप download कर सकते हो और आपकी वेबसाइट में यूज़ कर सकते हो। तो ठीक है फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही। अभी हम लोगों ने Image Tag जो सीखा उसकी प्रैक्टिस करो और वेब पेज डिज़ाइन करो। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you.